नमस्कार दोस्तो घरेलू नुस की चैनल में आपका सुवागत है दोस्तो आप लोग हमारी चैनल को आज सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और सेर कीजिए दूस्तु आज हम बात करेंगे साबुदाना के फाइदों के बारे में दूस्तु साबुदाना का सेवन तो आपने किया ही होगा साबुदाना काफी स्वादिश्ट होता है हर कोई इसका सेवन केवल स्वाद के लिए करता है लेकिन बहुत कम लोग हैं जिने इसके तीन अनोके फाइदे के बारे में पता हैं सायद आपको भी नहीं पता होगा अगर ऐसा है तो आज हम आपको साबुदाना के तीन अनोके और चोकाने वाले फाइदों के बारे में बताने जा रहे हैं साबुदानों को कई तरीके से पकाया जाता है और कोई इसका खीर बनाता है तो कोई खिचडी यानिकी साबुदाना से आप कई तरह के डिस बना सकते हैं आप चाहे जिस तरह भी इसका सेवन करें लेकिन इसका सेवन करें जरूर यह हमारे सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है आपको इससे जुड़ी कुछ ऐसी बाते हैं जो पता होगी लेकिन इसके फाइदे हर किसी को पता नहीं होती है अगर आप भी इसके फाइदे नहीं जानते हैं तो आज जरूर जान लें और हम यकीनन कह सकते हैं कि फाइदे जानने के बाद आप इसका सेवन करना सुरू कर देंगे तो आईए जान लेते हैं साबुदाना के तीन अनोके फाइदों के बारे में एक दुबलेपन की समस्य से चुटकारा दिलाता है आज कल अगर लोगों को मोटापे की समस्या है तो वहें कैं लोग ऐसे हैं जो अपने दुबलेपन की समस्य से परेशान है वो चाहे किसी भी चीज का सेवन कर लें उनके सरीर के उपर कोई परभाव नहीं परता है अगर आपको भी दुबलेपन की समस्या ने घेर लिया है तो आप आज से ही साबुदाना का सेवन सुरू कर दें इससे हमारे मासपेश्याओं में व्रध्धी होती है और साथ ही रत संचार भी सुधरता है क्योंकि दोस्तो साबुदाना में पोटेश्यम परचूर मात्रा में पाया जाता है दो पेट से सम्मंदि समस्याओं से छुटकारा दिलाता है दोस्तो पेट की समस्या आज कल किसे नहीं हो रही है जादतल लोग आज पेट की समस्या से परेशान है खास कर गेस आधी से पेट की समस्याओं में केवल गेस ही नहीं बलकि अपच पेट में दर्द जलन आधी की समस्या से लोग परेशान हो गए हैं अगर आपके साथ भी ऐसा है तो आप रोज साबुदाना का सेवन करें तीन हड्डियों के लिए लाबदायक अकसल लोगों की हड्डी बहुत कमजोर हो जाती हैं वो थोड़ा सा चोट लगने पर भी फ्रेक्चर हो जाता है ऐसे व्यक्ति को साबुदाना का सेवन जरूर करना चाहिए क्योंकि साबुदाना में केलसियम, आयरन और विटामिन भरपूर मातरा में पाया जाता है जो हड्डियों को मजबूत करता है वो साथ ही उन्हें ललचीला भी बनाता है जर जर विर सेवन जरूर शार प्ल्वदाना कर भी चाहिए